और दुनिया में इतनी गरीब कंट्रीज हैं जिनका पाकिस्तान से भी बुरा हाल है लेकिन उसके बाद भी ज़ादा पैसा जो है वो पाकिस्तान को क्यों मिलता है आपने कभी सुना है कि कोई आर्मी कपड़े, साबुन, तेल यह सब बेचती हो यह दुनिया की अकेली आर्मी है जो सीमेंट, कपड़े, मीट, इंस्टेट यह सब बेचती है जब जनरल साब रेटायर हुए तो उनकी वाइफ की वेल्थ 220 करोड हो गई और अगर पूरी बाजवा फैमिली की वेल्थ को देखा जाए तो 1270 करोड हो गई यह लोग ऐसा कौन सा ख़जाना खोद रहें जनरल बाजवा ने इमरान खान को पीएम बनाया इसके बदले में इमरान खान ने जनरल बाजवा का टेन्योर एक्स्टेंट करवाया कुछ तो रही होगी मजबूरिया यूही कोई बेवफा नहीं होता देखे जो सिचुएशन पाकिस्टान इस प्रटिब्लोर टाइम पे फेस कर रहा है ऐसी सिचुएशन में पाकिस्टान इससे पहले कभी नहीं फासा शौपिंग कॉंप्लेक्स और मॉल्स को साड़े आठ बे से पहले बंद करने के ओर्डर आगा है एलेक्ट्रिसिटी सिस्टम कॉलाप्स करने की स्टेज पे गेहू की शॉटेज हुई है और कई केसेस पे तो ऐसा देखा गया है कि जो गेहू से भरे ट्रक हैं उसके पीछे लोग बाइकों से पीछा कर रहा है सिर्फ एक साल में पाकिस्तान की करनसी 40% गिरके 267 पाकिस्तानी रुपीज तक पहुच गई है ब्लैक आउट इससे पहले भी होते थे पाकिस्तान में 2015 में 2021 में भी हुए थे लेकिन इस लेविल के नहीं हुए थे सिर्फ पावर कट से होने वाले लॉसेस की वज़े से पाकिस्तान की GDP 4% तक नीचे गिर गई है पावर कट की वज़े से पाकिस्तान का textile, manufacturing sector ये पूरी तरीके से नीचे आ गया है और जो forex exchange है वो 3 million dollar से भी कम पे आ गया है शिरलंका की परावर पहुच गया अब आपके कई question होगे कि ये सब अचानक से क्यों शुरू हो गया बांगलादेश पाकिस्तान से भी पीछे है वो आगे कैसे निकल गया लेकिन पाकिस्तान कैसे पीछे रह गया पाकिस्तान की actual में दिक्कत क्या है जिसको सबसे जादा aid मिलती ही पूरे दुनिया बर से वो सबसे जादा पीछे क्यों रह गया और दुनिया में इतनी गरीब countries है जिनका पाकिस्तान से भी बुरा हाल है लेकिन उसके बाद भी जादा पैसा जो है वो पाकिस्तान को क्यों मिलता है अब देखे इससे पहले कि मैं करेंट सिचुएशन की बात करूँ कि इस बार पाकिस्तान को पैसे मिलने में दिक्कत क्यों आ रही है IMF क्यों पीछे हट रहा है या फिर US, इमरान खान और आर्मी का क्या रोल है इस पूरी सिचुएशन को समझने के लिए पहले आपको रूट को समझना पाए जब इंडिया पाकिस्तान का पाटिशन हुआ था तो पाकिस्तान को वन थर्ड मिलिटरी मिली थी और overall resources में से 17% मिला था यह जो details में बता रहा हूँ, यह पाकिस्तान के एक author है हुसेन हकानी, इन्होंने भी यह चीज confirm कर रखी है जो major industries थी, वो total 921 थी, उसमें से सिर्फ 34 पाकिस्तान के सिमाई थी तो उस particular time पे जब partition हुआ था, तो जो economic control था, वो इंडिया के पास था RBI उस time पे पाकिस्तान का भी Central Bank था और इंडिया का भी, लेकिन control इंडिया के हाथ में था इंडिया का जो total cash balance था, वो 400 करोड था और ये decide हुआ था कि इस 400 करोड में से 75 करोड पाकिस्तान को दिये जाएंगे 75 करोड में से 20 करोड जो थे, वो पाकिस्तान को 15 अगस 1947 को ही दे दी जगए थे और बाकी का जो 55 करोड था, उसको बाद में देने की बात की गई थी उस समय पाकिस्तान के सामने जो सबसे बड़ी दिक्कत थी, वो थी कि ये जो refuses आये थे, उनको settle करना, उसमें काफी पैसा चाहिए था लेकिन उस टाइम पे कश्मीर को लेके काफी issue हो रहा था, तो नहरू जी और पटेल जी ने ये माना कि ये जो 55 क्रोड हैं इसको रोख लेना चाहिए, वरना ये इस पैसे से हतियार खरीदेंगे और हमारे खिलाफी use करेंगे हालकि ये जो पैसा था ये आगे चलके महात्मा गांधी जी ने दिलवा दिया था, लेकिन उस पटिलोड टाइम तक जब तक पैसा मिला था, उससे पहले भी पाकिस्तान की जो economic condition थी, वो काफी खराब थी economic condition भले ही थोड़ी सी weak थी, लेकिन military strong थी, क्योंकि इंडिया agree कर गया था, one third army split करने के लिए इंडिया की जो political leadership थी, वो जादे strong थी, पाकिस्तान के मुकाबले, इंडिया की तरफ से नहरू जी, गांधी जी, सरदार पडेल जी, multiple strong leader थे, वहीं Muslim League में सिर्फ जिन्ना के बाद कोई और strong leader आया ही नहीं, जिन्ना की death के बाद ना तो जिन्ना के level का कोई powerful नेता आया और न किसी को मार दिया गया, किसी का तकता प्लट कर दिया गया, इतने बड़े-बड़े politicians को मारा गया, आज तक इनकी एक भी agency ये नहीं पता लगा पाई, कि PM को मारा किसने है, इमरान खान जो थे, इनको rally में गोली मार दी गया, ये आज तक नहीं पकड़ पाए, कि गोली चला ह किसने, बिना किसी बड़े हाथ के ऐसा possible ही नहीं हो सकता, कि किसी के बार में पता ही नहीं चलना कि इनके PM को मार कौन रहा है, इनके बड़े-बड़े नेताओं को मार कौन रहा है, कुछ केसे में तो lock payment किया गया, ताकि जो पूरा control है वो पाकिस्तान की आर्मी के हाथ में आ ग्रो तो करना ही था, लेकिन सीधे सीधे economic development मुश्किल था, क्योंकि उसके लिए political stability और patience चाहिए होता है, production और export करना होता है, तो पाकिस्तान की leadership ने इसके लिए नयने जुगार निकाले, और इसी efforts में उसको दिखा United States of America, और उसकी military needs, पाकिस्तान को उस पड़े लो टाइम लेकिन question है कि ये foreign aid दी क्यों गई, देखिए आज की date में आप देखते होंगे कि इंडिया के अंदर बहुत सारे US के call centers है, US के employers वहाँ के employees को छोड़के, इंडिया से बंदे हायर करते हैं, ऐसा इसलिए क्योंकि एक US Indian की salary काफी ज़ादा होती है, उसकी जितनी भी liability होती है, वो US के employer की होती है, insurance, pension, जैसे तरह तरह के benefits देने पड़ते हैं, कोई accident भी हुआ तो सारी responsibility उस US के employer की बनती है, infrastructure maintain करना, office वगारा, ये काफी बड़ा खर्चा होता है, लेकिन इंडिया के अंदर सारे employees कम पैसे में मिल जाते हैं, और किसी की भी liability US के employer के उपर नहीं होती है, same concept US अपनी military में भी use करता है, लेकिन US usually दो तरीके से war लड़ता है, अगर उसे लगता है कि stakes बहुत जादा high है, तो वो war में खुद कूद जाता है, जैसे उसने वेतनाम में किया, या फिर इराक में किया, लेकिन जब उसको लगता है कि सीधा कूदने में फायदा नहीं है, तो वो shadow war लड़ता है, इसमें वो दुश्मन के दुश्मन को दोस्त बना के काम करता है, महलीजी अपने interest को पूरा करने के लिए US अगर अपनी खुद की आर्मी भेजने लगेगा, तो पहली चीज तो अपनी citizen को खत्रे में डालेगा, और अगर उसको कुछ हो गया, तो उस और उनकी funding करता है, जिसे कि वो अपना मकसद पूरा कर पाए, जैसे अफगानिस्तान के अंदर मुझाइदीनों से उसने अपना काम करवाया, कई ऐसे militancy group होते हैं, मुझाइदीन होते हैं, जो पैसे लेके भी लड़ाई करते हैं, अभी जो Russia-Ukraine war चल रही है, उसमें भी अगर search करोगे तो, Russia ने Syrian fighters को पैसा दे के recruit किया है, जिनने mercenaries भी बोलते हैं, ये पैसा लेके उक्रेन के खिलाफ लड़ रहा है, और इस model में risk एकदम कम होता है, आपको भारी-बारी salaries नहीं देनी होती है, आपको बस weapons और training प्रोवाइड करानी होती है, और इस पूरे game में पाकिस्तान पूरे area का एक training center बन गया है, और इस training center को बनाया Pakistan military ने, जब इंडिया और पाकिस्तान अजाद हुए थे, तो उस पडिरो टाइम पे दो ही सुपर पावर थी, एक USA और दूसरी Soviet Union जो अभी Russia कहते हैं, इंडिया का जुकाओ भी Soviet Union की तरह भी था, ऐसे में US को प पाकिस्तान एक option की तरह देखता था, US अफगानिस्तान में अपना control पाने के लिए Soviet Union के खिलाफ मुझाइद दिन तयार करता है, और इन सब की training का जम्मा लेता है पाकिस्तान, तो जब Soviet Union और अफगानिस्तान के बीच में लड़ाई चल रही थी, तो उसमें rather than US ने अपनी military उतारने के मुझाइद दीन्स को रेडी किया, ना तो मुझाइद दीन की जान जाने पर US की कोई जवाब देई थी, और ना ही भारी-भारी salary देनी थी, और risk भी खताम हो गयता है, क्योंकि अगर US की military अफगानिस्तान में उतरके Russia के खिलाफ लड़ती, तो ये war Russia और US की war मे सब supply करा है, इसमें Pakistan के लिए भी फायदा था, क्योंकि बिना कुछ produce करे या effort लगा है, US से पैसा मिलने लगा था, US ये पैसा कभी aid की form में बेचता था, तो कभी human rights के बाहने से बेचता था, usually आप देखोगे तो foreign aid उन देशों को मिलता है, या तो जो गरीब हो, या किसी crisis से गुजर रहे हो, जैसे कोई war या फिर natural disaster हो, लेकिन पाकिस्तान को aid मिलता था, उसकी strategic location की वज़े से, उसकी usefulness की वज़े से, in fact, साल का एक budget भी fix कर दिया गया था, जिसमें billions of dollars आते थे, पाकिस्तान को US की तरफ से, लेकिन पाकिस्तान ये जो centers थे, और ये जो पैसा था, औ सब के बीच में, बिना मतलब किसी और की लडाई, उसने अपने सरदर्दी पे ले ली थी, लेकिन पाकिस्तान की जनता थी और government थी, वो US के aid और पाकिस्तान का अफगानिस्तान में help करने से बिल्कुल खुछ नहीं थी, जनता का ये मानना था कि अफगानिस्तान में ये भी हमारी जैसे ही Muslims हैं, और हम अपने भाईयों को मरवा रहे हैं, वहीं government इसलिए खुछ नहीं थी, क्योंकि aid की वज़े से मिलने वाला जो पैसा था, वो बस army तक ही पहुच पाता था, क्योंकि corruption की वज़े से पैसा नीचे तक पहुच ही नहीं पाता था, और Pakistan का export और production इतना क कोई खास नहीं था, इसलिए लोगों की जो गालियां होती थी, वो पाकिस्तान की government को मिलती थी, लेकिन पाकिस्तान की economic situation फिर से खराबताव होती है, जब अफगानिस्तान war 1989 में खतम हो जाती है, यह जो मुझाइद दिन US और Pakistan ने मिलके train किये थे, यह अफगानिस्तान की स पढ़ा है इनका YouTube के अंतर, अफगानिस्तान war के बाद अमेरिका को पाकिस्तान की ज़रूत नहीं थी है, अब इस चीज का आप अंदाजा इस चीज से लगा सकते हैं कि 1989 में US ने पाकिस्तान को सीधे सीधे 452 मिलियन डॉलर की aid दी थी, जो 1998 तक घटके 5.4 मिलियन डॉलर र काफी नुकसान हुआ और उसके बाद पाकिस्तान को USA ने स्टैंडबाय मोड पर डाल दिया, लेकिन पाकिस्तान की किस्मत फिर चमकती है जब 9-11 अटायक होता है, वर्ट रेट सेंटर में ये अटायक अलकायदा ने करवाय था और US को डर था कि ये अटायक अगर दुबार पर ये की एनवल एसिस्टन देने का प्रपोजल था, लेकिन ये जो पैसा मिलता था इसको पाकिस्तान US के वार अंट टेरर के लिए यूज करने की बजाए अपनी एकनौमी को बचाने के लिए यूज करता था, अपनी आर्मी को इस्ट्रॉंग करता था, और जो मिलने वाले पैसे को miss spent किया है, और तो और इतने साल continuously aid देने के बाद भी ये पता चलता है कि उसामा बिल्ला दिन पाकिस्तान भी पकड़ा जाता है, मुल्ला उमर जो most wanted था, उसकी death भी पाकिस्तान की hospital में होती है, डॉनल्ड टर्म ने आते ही जो aid मिलता था पाकिस्तान को इसको पूज़तरिके से बंद कर दिया और पाकिस्तान की एकनॉमी जो bubble में थी उसको फिर से एक जटका लगता है, इन सारी चीजों की वज़े से पाकिस्तान की image काफी खराब हुई और foreign investment एकदम से खतम हो गया, बाहर की companies इतनी unstable जगा पे अपनी company नहीं लगाना चाहती थ अधा कि उनको नुकसान होना तैह है, इसके अलाबर tourism भी खतम हुआ, यह बहुत ही बड़ा factor था पाकिस्तान की एकनॉमी कॉलाप्स होंगा दुनिया में अलग-अलग तरह के देश हैं, कुछ की economy oil से चलती है, कुछ की economy manufacturing से चलती है, फिर IT sector से चलती है, कुछ की agriculture से भी चलती है, लेकिन पाकिस्तान की economy aid और loan से चलती है, पाकिस्तान एक aid dependent country है, जिस तरीके से पाकिस्तान US के लिए एक strategic location है, ठीक उसी तरीके से प पाकिस्तान के अंदर nuclear power plant बनाने में उसको मदद करी, और कई analysts तो ये भी मानते हैं, कि चाइना ने पाकिस्तान को nuclear program बनाने में भी मदद करी, अब देगे अगर आप हमारी वीडियो देखते है, तो आपको चाइना की dead trap strategy है, वो अलड़ी पता होगी, लेकिन मैं फिर भी मो power plant बनाएंगे, तो बनाने से लेके हर चीज में Chinese worker और companies होती है, तो जो पैसा वो लोन देते हैं, वो उसी देश से कमा के एक business करके निकल जाते हैं, और on paper पे वो लोन as it is बना रहता है, और लोन का जो interest है वो बढ़ता रहता है, इनके clause में ये पहले से ही mention करवाते हैं, कि अ बच्चे बच्चे को पता है, तो पाकिस्तान के जो लीडर है, military है उनको नहीं पता होगी, तो देगी आपने कहवस सुनी होगी कि कुछ तो रही होगी मजबूरिया यूँ ही कोई बेवफा नहीं होता, तो ये क्या-क्या मजबूरियां रही है इनकी, जब मैं आब आगे IM की बात करूँगा, तो उसमें समया बाता है, तो चाइना ने पाकिस्तान के साथ मिलके अपने Belt and Road Initiative, BRI के एंडर, China-Pakistan Economic Corridor, CPAC 2015 में बनाना शुरू कर दिया, और ये गवादर में भी एक port develop कर रहा है, और जितना पैसा चाहिए, चाइना बहुत ही अराम से दे रहा है, और चाइना ने अभी तक 30 billion dollar से जादा पाकिस्तान को लोन दिया है, और कुछ भी वापिस नहीं आया, चाइना को भी पता है कि वो पैसा वापिस नहीं आएगा, लेकिन strategic location में advantage उसको मिल रहा है, यहाँ वही same dead trap वाला model चलता है, सारे workers, companies वगएरा चाइना से ही आएंगे, यह पाकिस्तान को कि सीपक से दूर रहना ही पाकिस्तान के लिए ठीक है, कोई नया नेता आके अगर यह सारी चीजे सही भी करने लगे, तो हो नहीं सकता, क्यों यह बहुत ही पहले से चल रहा है, और अब एड लेना इनकी मजबूरी बन गया है, जनता परना PM को ही गाली देने एक्षियल में उसकी प्रॉब्लम सॉल नहीं हो रही है, करजा उसके उपर उतन ही है, बलकि इंट्रेस्ट और बढ़ रहा है, सेम इसी कॉंसेप्ट पर पाकिस्तान की एकनॉमी भी चल रही है, कुछ प्रोड्यूस नहीं कर रहा है, बस लोन लेते हैं और उस लोन को चुका आने के लिए एक और लोन लेते हैं, यही रीजन है कि आप देखोगे कि किसी और कंट्री के लिए बेगर वर्ड यूज नहीं होता है, पाकिस्तान के केस में यूज किया जाता है, इनके खुद के पीम ने ओन रेकॉर्ड बोला है कि बेगर्स कांट वी चूजर्स, बेगर् पाकिस्तान आर्मी, और यह मैं इसलिए नहीं कह रहा हूँ क्योंकि मैं इंडियन हूँ तो बुराई करूँ गई, आप दुनिया के किसी भी न्यूज आउटलेट में पाकिस्तान के बारे में पढ़ियेगा, आपको पाकिस्तान आर्मी का exactly role क्या है, वो आपको पता चल जा लोन का interest payment करने के बाद पाकिस्तान की economy का सबसे बड़ा हिस्सा जो है, वो defense में जाता है, पाकिस्तान आर्मी ने 1947 के बाद आधे से जाधा time पाकिस्तान को rule किया है, और इनके पास security और foreign policy में बहुत जाधा power है, ये लोग उसको ही PM मनाते हैं जो इनके हिसाब से चलता है, इ पाकिस्तान की एक author है आईशा सिद्धिका, उनकी एक किताब है Military INC, अगर मौगा आपको लगेगा तो उसको पढ़िएगा जरूर, पाकिस्तान की आर्मी पूरे देश का पैसा कैसे घुमा रही है, एकनॉमी को कैसे control कर रही है, बहुत ही बढ़िया तरीके से उसमें बता ह यह दुनिया की अकेली आर्मी है, जो सीमेंट, कपड़े, मीट, इंशोनेंस, रियल स्टेट यह सब बेचती है, इनकी आर्मी पाकिस्तान की रियल स्टेट को control करती है, और हर जनरल को retirement के बाद plot पे plot मिलते हैं, पाकिस्तान आर्मी की net worth एक लाग करोड से भी जादा की है, पाकिस्तान आर्मी ने foundation और trust का एक network बना रखा है, जो पाकिस्तान के अंदर सारी चीज़ें own करते हैं, जैसे फौजी, शाहीन और बहरिया foundation, जिनको army, air force और navy चलाते हैं, इनमें से फौजी foundation सबसे बड़ी है, पाकिस्तान के अंदर bread तक भी military control bakery से बनती है, पाकिस्तान के welfare trust और 4G foundation को income tax से भी छूट मिलती है, और इस वज़े से इनके सामने जो private companies हैं, वो इनके सामने टिक नहीं पाती है, इनके आर्मी के पास power और पैसा दोनों है, आप कभी नहीं देखोगे कि एक गरीब देश की आर्मी इतनी अमीर है, हर देश की एक आर्मी होती है, लेकिन यहाँ पर आर्मी का ही एक देश है, आप बोल सकते हो कि मैं गलत बता रहा हूँ, लेकिन आप खुछ से भी एक बार चेक करिएगा, कि पाकिस्तान आर्मी चीफ जो इससे पहले थे, जावेद बाजबा, इनकी वाइफ की जो 2016 में wealth थी, वो 0 थी, जब जनरल साब रेटायर ह तो उनकी वाइफ की wealth 220 करोड हो गई, उनकी वाइफ इतने टाइम में ऐसा कौन सा business कर रही थी, कि उनकी wealth इतनी हो गई, और अगर पूरी बाजबा family की wealth को देखा जाए, तो 1270 करोड हो गई, यह लोग ऐसा कौन सा ख़जाना खोज रहे हैं, जो इनकी wealth इतनी जादा हो गई salary जोड़ो आप, उसके इतनी wealth नहीं बैठती है, लेकि उसके बाद भी इतना पैसा आ कहां से रहा है, तो आप थोड़ा सा भी common sense लगाऊगे तो आपको पता चल जाएगा, यह कुछ तो गढ़वड है इसमें, लेकिन यह सारी चीज़े question तब हो पाएंगी, जब मीडिया य हर जगा इनका control है, multiple observers का यह मानना है कि अगर पाकिस्तान की economy को grow करना है, तो economy में पाकिस्तान army का role जो है, वो खतम करना होगा, लेकिन इस direction में अगर कोई छोटा सा भी effort होता है, तो उसको वहीं पर fail कर दिया जाता है, उसको वहीं रोग दिया जाता है, क्योंकि इसकी वज सोला हजार एकर, कराची में बारा हजार एकर की जमीर है, जो इनको पाकिस्तान government से free of cost में मिली है, higher authority में कोई भी हो, जो भी इनके हिसाब से नहीं चलता है, उसको यह लाग मार के निकाल देता है पाकिस्तान के अंदर आर्मी की help से ही PM मनता है, और जब PM बन जाता है तो वह आर्मी चीफ के हिसाब से ही चलता है, जनरल वाजवा ने इमरान खान को PM बनाया, इसके बदले में इमरान खान ने जनरल वाजवा का tenure एक्स्टेंट करवाया, लेकिन दिक्कत तब हुई, जब जनरल वाजवा का tenure खता हो रहा था, और जनरल वाजवा अपने हिसाब से ही अपना आर्मी चीफ रखना चाहते थे, वो सेद असी मुनीर को अपना आर्मी चीफ बनाना चाहते थे, लेकिन इमरान खान के सामने भी दिक्कत थी, उनको ये पता था कि अगर सेद असी मुनीर पॉर्म बनेंगे तो अगले election में उनको support नहीं करने वाले हैं इसलिए जनरल वाजवा के खिलाफ जाके इमरान खान ने जनरल फैज को आर्मी चीफ बनाने की वकालत करी इस सब के बीच में जनरल वाजवा ने इमरान खान को हटा के शरीफ को PM मनवा दिया और शरीफ ने आसि पाकिस्तान की कमर तोड़ दी थी। पाकिस्तान में जो ब्लैक आउट्स हो रहे हैं उसके पीछे भी चाई नहीं है। सिच्वेशन है वो कंट्रोल से बाहर जा रही है। पाकिस्तान के अंदर सबसेडाइज गेहूं लेने के लिए अफरा तफरी मची हुई है। लोग लंबी-लंबी लाइने लगा के खड़े हुए हैं। गेहूं के ट्रेक्स के पीछे भाग रहे हैं। और इस वेज़े काफी जगाओं पर भगदर मच गई है। हालाद ऐसे हो गए हैं कि कई लोगों की जान तक चली गई है। पिछले साल जब रशिया और युक्रेन की वार स्टार्ट हुई थी तो दुनिया भर के अंदर फूड क्राइसेज आ गया था। रशिया और युक्रेन मिलकर दुनिया भर स्टॉक था जो पाकिस्तान के पास नहीं है जिसकी वज़ा से वहां पे सोचल अन्रेस्ट पैदा हो रहा है। और इनके जो फॉरेक्स रिजर्ब हैं वो भी भूत हालत खराब है उसकी तीन बिलियन डॉलर से भी कम पे पहुँच गया है और पता नहीं कितने दिन तक ये ट पाकिस्तानी रुपी अपने फॉरेक्स रिजर्ब में रखोगे तो उसका कोई फायदा नहीं होगा। अब आप मार्किट में जाके पाकिस्तानी डॉलर दोगे तो वो कहेगा कि इसका मैं क्या करूँगा। ये पाकिस्तान के लावा कोई लेगा नहीं और पाकिस्तान जो एक्स्पोर्ट करता है वो मेरे किसी काम का नहीं है। पाकिस्तान में टेक्स्टाइल और डॉंकी जो है वो बल्क में export होते हैं तो इसलिए countries अपने forex reserve में dollars और gold वगरा रखती हैं जो all over world में accepted हो ताकि देश की जरूरते daily basis पे पूरी हो सके आप सुनते होंगे कि इतने दिन का forex reserve बचा है तो इसका यही मतलब होता है तो यह बहुत ही बड़ी दिक्कत है पाकिस्तान के लिए अब पाकिस्तान के हाला देख तो वैसे ही कमजोर थी उसके उपर से रशिया और उक्रेइन की war बीच में आ गई अब पाकिस्तान के भी जो forex reserve है उसका जो major हिस्सा है वो oil और gas product खरीदने में जाता है लेकिन जब से ये war चुरू हुई है गैस और oil के prices बहुत ही जादा बढ़ गए और पाकिस्तान के foreignism एकदम से खतम हो गए इंडिया इसलिए बज़ गया क्योंकि इंडिया को रशिया ने discounted rate पे oil दिया लेकिन पाकिस्तान को Gulf countries से महंगे में oil खरीदना पड़ा अब पाकिस्तान के पास दो option है या तो कोई country इंको loan दे या फिर कोई aid दे किसी तरीके से help करे या फिर ये IMF के पास जाए IMF से भी ये लोग 13 बार loan ले चुके हैं और एक बार भी नहीं लोटा है एक government को loan देना पूरी दुनिया में सबसे safest बाना जाता है लेकिन पाकिस्तान के case में ऐसा नहीं है यहाँ पे loan देना खत्रे जखाली नहीं क्योंकि वापिस नहीं मिलता है अब देगे आब ये भी कह सकते हो कि loan तो world bank भी देता है तो IMF का नाम क्यों आ रहा है यह world bank से अलग कैसे है और IMF को क्या पढ़ी है किसी देश की जब बुरी हालत है तो उसमें loan देने की तो इसको एक example से समझाता हूँ माली जह हम 10 दोस्त हैं और हमने यह decide कर लिया कि हम अपनी अपनी salary का 5% जमा करेंगे और इस fund को हम तब use करेंगे जब किसी के उपर दिक्कत आगी कोई financial दिक्कत आगी तो हम उसमें use करेंगे इससे होगा यह कि हम 10 के 10 जो दोस्त है वो safe हो जाएंगे और कोई मुसीबाद आती है कोई financial crisis आती है तो हम सब लोग safe हो जाएंगे insurance भी इसी तरीके से काम करता है तो ऐसे ही IMF भी काम करता है इसमें 190 countries है अपनी अपनी economy के हिसाब से पैसा contribute करती है और जिस country के उपर दिक्कत आती है उसको help की जाती है इंडिया top 10 countries में आता है IMF के इंदर पैसा देने में वहीं जो world bank का जो loan है वो इस से काफी अलग है world bank का जो loan होता है वो countries अपनी growth के लिए लेती है मालो मेरी एक company है अब मैंने सोचा कि company को grow करना है मुझे बाखी cities में भी ले जाना है उसको आगे बढ़ाना है तो इसके लिए जो मुझे loan मिलेगा वो world bank से मिलेगा world bank से लिया था इन्होंने railway के project के लिए अब railway से जैसे इंडिया कमाएगा वो उसको वापिस कर देगा ये तरह से business के loan की तरह काम करता है वो इस आइमेफ के entry तब होती है जब किसी country का बुरा time चालू होता है और आइमेफ जो loan देता है उससे पहले शर्ते रखता है कि loan तो देंगे लेकिर उससे पहले अपनी country में आपको कुछ चीज़े change करनी होगी और आइमेफ एक साथ loan नहीं देता है अगर आप example के तौर पे मान लोगी एक लाग रुपे हैं तो उसको वो दो-तीन साल में धीरे-धीरे करके देगा और वो तब-तब देगा जब आप उसके बतायोगे rules follow करोगे जैसे पाकिस्तान के अंदर आइमेफ ने ये सारे rules follow करने को बोले है लेकिन पाकिस्तान ने जो rules हैं वो follow नहीं किये हैं आइमेफ के रूल के इसाब से पाकिस्तान को gas, electricity, petrol इन सब के जो प्राइज हैं उनको बढ़ाने चाहिए लेकिन पाकिस्तान उल्टा कर रहा है उनको subsidies दे रहा है और पाकिस्तान की मजबूरी अगर subsidy नहीं देगा तो जो अभी महेंगाई चल रही उससे और जादा हो जाएगी तो पाकिस्तान जो है वो दोनों तरफ से फंसा हुआ है आइमेफ ने जो आर्मी के जो officials है उनकी टेक्स report है वो भी मांगी है ताकि पता चल सके कि सारा पैसा जा कहां से रहा है एक गरीब देश में आर्मी कैसे अमीर हो रही है उसके कोई effect क्यों नहीं पड़ रहा है इसके साथ साथ आर्मी का जो budget है आइमेफ उसमें भी कटोती करने को कह रहा है और यही कुछ रीजन है कि पाकिस्तान की आर्मी इस बार भी देखना आपको अचानक से सुनाई में आएगा कि इस कंट्री ने relief package दे दिया क्योंकि जा के अंदर secret deal कर लेते है दूसरी चाहिस में यह भी है कि जो पाकिस्तान की government है वो चाहती है कि इंडिया से relations सुद रहे क्योंकि तब ही trade होगा तब ही political stability आएगी लेकिन political analyst जो है वो यह मानते हैं कि पाकिस्तान आर्मी कभी नहीं चाहती कि इंडिया से relations सुद रहे क्योंकि अगर इंडिया से relations सुद रहे तो यह जो 1000 करोड का budget लिया जाता है आर्मी के नाम पे उस पर question उठेंगे इसलिए आप notice करोगे जब भी दोनों देश के बीच में कोई treaty होती है या कोई नजदी के आती है या कोई बात्ची शुरू होती है तो अचानक से terrorist attack हो जाता है 2008 में पाकिस्तान के foreign minister बात्चीत करने डेली आये मुंबई में terrorist attack हो गया 2016 में मोदी जी पाकिस्तान नवाज शरीफ से मिलने गए उसके आते ही एक हफते के अंदर पठान कोट में terrorist हमला हो गया पाकिस्तान के प्रेजिटन आसिफ ली जरदारी ने कहा था कि हम इंडिया के साथ no first use policy accept करना चाहते हैं जैसे ये बात बोली गई जैसे मोहमत ने terrorist हमला कर दिया पाकिस्तान के पीम नवाज शरीफ और इंडिया के पीम अटल वियारी वाजपे जी 1999 में जब लहौर डिक्लिरेशन साइन किया था इन्होंने तो जो उस टाइम के आर्मी चीफ थे परवेश मुशर्र उन्होंने भी इसमें डोनेट किया था वो डैम बना ही नहीं और उसका पैसा सारा जेब में चला गया पाकिस्तान इंटरनेशनल एरलाइन इनका एक सीनियर ओफिसर था वो यूरोब में जाके इनका प्लेन ही बेचा है तो जितने भी डिपार्टमेंट है जितनी भी पाकिस्तान की जनता है उसको हर तरफ से लूटा जा रहा है तेंकि पाकिस्तान की जो करन्ट सिचूशन है वो किसी लोन या फिर किसी एड से नहीं सुधरेगी लॉग रन में पाकिस्तान की जो सिचूशन है वो आर्मीज हट के जब चीज़े पॉलिटीचन्स के आथ में जाएंगी तब ही सुधर काना